नमस्कार। आज Aamna Samna आम सह अछंती सारा देशरे जल मानव तथा वाटर मैन भाव में परिचित श्रीयुक्त Rajendra Singh. ओडिशारे जल समस्या एक बड़ समस्या भाव में उभा होइछि। विभिन्न नदीर समस्या हो बा लोकंक पाखरे पानी पहुंचिबा हो, जमी को पानी पहुंचिबा हो, एसबु समस्या गोटे बड़ समस्या भाव में उभा होइछि एवं ओडिशारे जल समस्या सहित मध्य भल भाव में परिचित श्रीयुक्त Rajendra Singh विभिन्न समय ओडिशा को आसीछंती। महानदी जल विवाद कथा हो बा अन्यान्य नदीर किभଳି भाव में सुरक्षा कराजाई पारिବ जो आंदोलन होइछि ता से समय मध्य ओडिशा को आसीछंती श्रीयुक्त Rajendra Singh. तांक सहित आज Aamna Samna कथा हवा एवं ओडिशारे ए जो जल विवाद देखा देइछि, जो जल संकट देखा देइछि, तार कौन समाधान हवा दरकार, एथिपाई किए दायी, काहिंकी एभଳି समस्या देखा देउछि, ए संपर्क रे विस्तृत भाव में तांकठारू जानिबा। राजेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप बार बार उड़ीसा आए हैं, उड़ीसा का जो रिवर का जो इशू है या उड़ीसा का पानी का जो भी इशू है आपको अच्छी तरह से पता है। खासकर महानदी को लेकर जो दोनों राज्यों के बीच में जो जंग छेड़ा हुआ है, तो उसके बारे में भी आप दोनों राज्यों के चीफ मिनिस्टर के साथ पहले भी मुलाकात कर चुके हैं। तो अभी महानदी का अगर हालात जानेंगे तो पहले जब आए थे और जब वो आंदोलन चल रहा था, उसके बाद ट्रिब्यूनल का गठन हुआ और अभी हालात और भी बिगड़ गया है। ये जो स्थिति पैदा हुआ है, इसके लिए आपका आप क्या कारण आप मानते हैं?
देखिए, छः साल पहले
हम्म
जब ट्रिब्यूनल बना नहीं था
जी,
तब भी मैंने कहा था कि इस वक्त भारत की जल संरचनाओं पर, उड़ीसा की जल संरचनाओं पर, नदियों पर अतिक्रमण, प्रदूषण और शोषण बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
हम्म हम्म
बड़े लोग नदियों के पानी पर अतिक्रमण कर रहे हैं और तब तक उड़ीसा में इसकी बहुत चर्चा नहीं थी, पर जब हम आए छः सात साल पहले तब धीरे धीरे चर्चा हुई और सुदर्शन दास ने थोड़ा इसको पकड़ा और फिर उड़ीसा की विधानसभा में भी और सब जगह चर्चा हुई।
जी, हम्म
लेकिन मैंने तब भी कहा था कि कोई भी ट्रिब्यूनल अब तक नदियों के विवाद को सुलझा नहीं पाया है, क्योंकि उनको नदियों की हेल्थ और उसके साथ जुड़े हुए समाज की हेल्थ के रिश्तों का ज्ञान नहीं होता। वो केवल समझौता करने की कोशिश करते हैं जो ऊपरी होता है, जो रूट, जो नदी की रूट्स हैं, नदी की रूट होती है cultural, civilisational, economical, spiritual, social, उस सब के साथ उनकी गहरी समझ नहीं होती।
जी जी हम्म ji ट्रिब्यूनल के खिलाफ आप पहले से ही थे, लेकिन यहाँ जो आंदोलन चल रहा था या यहाँ का जो स्टेट गवर्नमेंट है वो तो ट्रिब्यूनल चाहता था। वो वो आंदोलन इसलिए चल रहा था कि ट्रिब्यूनल बने और हल हो जाए महानदी को लेकर।
सरकारें हमेशा समस्याओं को लिंगर ऑन करती है, समाधान नहीं ढूंढती। उड़ीसा सरकार भी ट्रिब्यूनल की डिमांड इसलिए कर रही थी क्योंकि वो इस समस्या का समाधान के लिए थोड़ा और इंतज़ार करना पड़े और समस्या का समाधान ना हो। तो आप यदि देखें,
अगर ये आप कहना चाहते हैं कि ये स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहती कि जल्दी इसका हल हो जाए।
आ, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहती, क्योंकि तुम्हें मालूम है कावेरी का विवाद मैंने कितने बार जब पिछले बार मिले थे कोट किया था कि कावेरी विवाद में कई मुख्यमंत्री कावेरी के विवाद को उभार कर मुख्यमंत्री बने।
जी हम्म ये आप पहले भी ये बात बता चुके हैं। मैं आपका एक इंटरव्यू कुछ समय पहले सुन रहा था, एक पुराना इंटरव्यू, आप बता रहे थे कि ये महानदी इशू को एक पॉलिटिकल टूल बना रहा बनाया जा रहा है। दो हज़ार नौ का इलेक्शन था, नाइनटीन का इलेक्शन था, इसलिए यहाँ का रूलिंग पार्टी इसे एक मुद्दा बनाया था और इलेक्शन खत्म हो गया, मुद्दा भी चला गया। तो ये एक पॉलिटिकल माइलेज के लिए ये मुद्दा उठाया गया था, ये आप मानते हैं?
जो पावर होती है वो प्यूपिल और नेचर दोनों की जो कंसर्न है उनको बहुत ऊपर से देखती है और ऊपर से देखकर उसके लिए पावर के लिए क्या बेनिफिट है, क्या प्रॉफिट है, उसकी तरफ मूव करती है।
जी
इसलिए ट्रिब्यूनल बनवा दिया, ये कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कहेगी कि देखो हमने लड़के ट्रिब्यूनल बनवा दिया, क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन न्याय को सर्वोपरि मानता है।
जी
तो जब कोई पॉलिटिकल पार्टी कहती है कि देखो हमने जुडिशरी में ये मामला भेज दिया और हमने हम उसका जुडिशियस ठीक डिसीजन करवा पाएंगे, तो उनको थोड़ा बहुत पॉलिटिकल गेन होने लगता है।
ओके।
तो ये जो पॉलिटिकल गेन की और लूज करने की जो स्ट्रेटजी होती है वो हमेशा पावर यूज किया करती है। नहीं तो पावर भी जानती है कि हिंदुस्तान में कोई ट्रिब्यूनल नहीं है जिसका दिया हुआ डिसीजन दोनों पार्टियों को स्वीकार हो और फिर वो पानी का, मैं मैं दसियों ट्रिब्यूनल्स की कहानी बता सकता हूँ।
जी ओके जी जी
अभी latest मादई नदी है, मादई नदी गोवा, महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच पानी का विवाद है।
हम्म हम्म जी।
अभी ट्रिब्यूनल बने पाँच साल हो गए, अभी वो ट्रिब्यूनल का डिसीजन आ गया, दोनों को स्वीकार नहीं है।
ये भी ट्रिब्यूनल का जो भी डिसीजन आएगा, आप मानते हैं कि ये स्वीकार नहीं होगा छत्तीसगढ़ को?
मैं जानता हूँ नहीं होगा, ना छत्तीसगढ़ मानेगा ना उड़ीसा मानेगी।
छत्तीसगढ़ नहीं मानेगा। ओके
मैं उड़ीसा को भी बता रहा हूँ, मैं कोट कर रहा हूँ, क्योंकि ट्रिब्यूनल हमेशा, ट्रिब्यूनल की डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में ये हमेशा रहता है कि वो ऐसे सवालों को उठा के लेके आते हैं जो उसकी साइंस होती है ना, एक रिवर की अपनी एक साइंस होती है और वो साइंस है रिवर साइंस।
जी, हम्म जी, वो नहीं देखते।
नदी नदी का एक अपना एक इकोलॉजिकल और एक एनवायरमेंटल फ्लो होता है, वो उनकी प्रायोरिटी पे नहीं होता, वो प्रायोरिटी पे होता है interest, benefit of the state.
जी, okay okay okay
तो फिर वो दोनों को इक्वली बेनिफिट पर तराजू में लेके तोलते हैं कि अभी इतना लॉस हुआ इनको, अभी इतना लॉस हुआ इनको, और उस लॉस की कैलकुलेशंस में फंस जाते हैं।
okay okay,
पर लॉस की कैलकुलेशंस में जो रिवर कम्युनिटी है, वो रिवर कम्युनिटी को कभी वो वो गणित समझ में नहीं आता। उनको अपना डायरेक्ट जो उनकी लाइवलीहुड है, नदी उनकी लाइफ है, नदी उनकी कल्चर है, सिविलाइजेशन है, वो विचार में नहीं लाते।
वो वो विचार में नहीं लाते हैं। जी जी। अभी महानदी की बात करेंगे। पंद्रह डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा का है जो डायरेक्ट डिपेंड करता है महानदी के पानी के ऊपर। अभी तो महानदी में पानी नहीं आता है, आ, आ रहा है, तो क्या होगा, ये इसका समाधान क्या होगा?
देखिए, इसका समाधान बहुत साफ है कि जो पानी जहाँ रुका है और जिसने रोका है
हम्म हम्म वो तो छोड़ेगा नहीं।
वो तो छोड़ेगा नहीं।
जी।
तो फिर पानी तो सबको चाहिए, किसानों को भी चाहिए।
जी जी।
अभी आपका हीराकुंड डैम भी ड्राई होता जा रहा है, तो सब सब जगह पानी की प्रॉब्लम है।
हम्म जी जी।
लेकिन महानदी में पानी का फ्लो ठीक हो, उसके लिए बैठकर दोनों राज्यों को तय करना चाहिए कि दोनों राज्यों को उनका जो एग्रीकल्चर पैटर्न है वो रेन पैटर्न के साथ कैसे लिंक हो सकता है, कितने एरिया में पैडी।
ये तो आप बार बार बताए, बार बार आप ये कहे जी ओ नहीं, ये ये तो आप और कई बार ये आप बोल चुके हैं कि दोनों राज्यों को एक साथ बैठकर, दोनों राज्यों के जो चीफ मिनिस्टर से एक साथ बैठकर ये ये हल निकालना चाहिए, लेकिन नहीं हुआ आज तक।
हाँ हाँ, यही हल है, यही समाधान है दोनों, क्योंकि पॉलिटिशियंस को अपनी उस प्यूपिल के लिए रेस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा।
लेकिन नहीं हुआ जी ओके।
वो जुडिशरी में डिसीजन के लिए जब टालेंगे तो उसका समाधान नहीं होगा।
स्टेट गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया था कि हम जो पानी चला जा रहा है बारिश के मौसम में समंदर में तो हम बांध बनाएंगे, बांध और बैरेज बनाएंगे और पानी को रोकेंगे, तब छत्तीसगढ़ नहीं छोड़ेगा, फिर भी हमारा कल कल जाएगा।
हमारा काम चल जाएगा।
लेकिन ये ये सोल्यूशन के बारे में आप क्या क्या मत है?
ये सॉल्यूशन अभी भी बहुत ही ज़रूरी है, आ, लेकिन इस सॉल्यूशन पर इन्हें काम शुरू कर देना चाहिए था।
जी। आ, आठ बांधों की बनाने के बारे में ये डिक्लेयर किए थे, लेकिन अभी तक एक भी बांध की बनाने के काम भी शुरू, वो प्रोसेसिंग भी शुरू नहीं हुआ, प्लानिंग भी नहीं शुरू हुआ।
जी। काम का, काम छोड़ो, प्लानिंग भी नहीं शुरू हुआ और साइट सिलेक्शन ये सब एग्जीक्यूशन तो बाद की चीज़ होती है, पहले प्लानिंग होके डिसीजन करना होता है।
जी।
मैं मैंने तब भी ये कहा था कि आप भले लार्ज डैम मत बनाओ जिसके लिए तुम्हें परमिशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से लेनी पड़े,
छत्तीसगढ़ जैसा चालाकी करना चाहे।
छत्तीसगढ़ से ही आपका, मैंने बहुत स्ट्रेटेजिकली कहा था कि आप वो डिज़ाइन काम में ले लो जिसके लिए आपको वहाँ गवर्नमेंट गवर्नमेंट के पास परमिशन के लिए नहीं जाना पड़े, आप ही उन सब कामों को करवा सकें।
जी जी। परमिशन। जी जी जी।
जो भी इनकी महानदी की ट्रिब्यूटरीज हैं उनका पानी रोक के कम से कम अपने आ, भाई देखो,
क्यों क्यों नहीं बना रहा है आपको लग रहा है? इतने बड़े बड़े बात कर रहे थे इलेक्शन के टाइम में,
आ, मुझे लगता है कि हमारी उड़ीसा सरकार को थोड़ा पॉजिटिवली अपने लोगों के लिए, जो भी जिन लोगों ने उनको दोबारा से बार बार मुख्यमंत्री बना रहे हैं, चुन रहे हैं, पांचवी बार चुना है, उनके प्रति थोड़ा ज़रा पानी के मामले में भी, और मैं इतना तो जानता हूँ नवीन जी की आंखों में तो थोड़ा पानी है, तो उस पानी को अपने लोगों के लिए थोड़ा सा बहा दें तो अच्छा होगा, लोगों की आंखों का पानी।
चुना है पांचवें बार। जी। आजकल वो पानी को क्यों वो संभाल के रखे हैं, क्यों नहीं बाहर आए हैं?
<laughs> नहीं नहीं, मुझे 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 लगता है कि वो बहाएंगे।
इक्कीस साल हो गया उनके चीफ मिनिस्टर बने हुए, कब बने गए?
We have always we have always seed of the hope.
इक्कीस साल हो गए
मैं तो सब पे आशा रखता हूँ और नवीन जी पे भी आशा रखता हूँ।
नहीं। आप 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 आगे एक दो दिन में उनके साथ उनका मुलाकात करने वाले हैं, तो तो ये बताएंगे, पूछेंगे क्या?
हाँ बराबर। आ, मैं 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 उनसे कहूँगा कि देखिए, आपने अच्छे काम करने हैं तो किसानों के बिना और यहाँ के जो गरीब लोग हैं, जो नदियों, जो महानदी की ट्रिब्यूटरीज पर और महानदी पर उड़ीसा में अपने को जिंदा रखे हैं, उनके लिए थोड़ा पानी का काम करना चाहिए।
हम्म हम्म वो बैरेज नहीं बनाए, एक भी नहीं बनाए, तीन साल, दो साल, तीन साल हो गया वो डिक्लेयर जब किए थे।
नहीं, इनको इनको बनाना चाहिए क्योंकि इनको पानी चाहिए।
जी,
महानदी में महानदी का पानी ज़रूरी है।
वो जरूरी है। ओके।
और जब तक आप नहीं महानदी पे काम करेंगे और कहेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अलाउ नहीं कर रही है, ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है।
पहले तो अपना प्रॉब्लम है तो
पहले पहले तो अपने को इनिशिएट करना चाहिए ना, और इमीडिएट इनिशिएट करना चाहिए।
जी एग्जैक्टली एग्जैक्टली
जब उड़ीसा में community driven decentralised water management is the only solution for the Odisha state.
जी जी जी।
तो यदि आप उड़ीसा को पानीदार बनाना चाहते हैं तो उड़ीसा में आपकी अपनी छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज का जो पानी है वो वहाँ के किसानों को देना चाहिए। वो फिर अंडरग्राउंड एक्यूफर में रिचार्ज करके नदी के फ्लो भी ऊपर लेके आएगा और रिवर रिजुनेट होगी।
एग्जैक्टली। जी जी जी। ओके।
तो आप अभी तो भाई कह रहे हैं कि हमारी नदी में पानी है, सीजनल है, आने वाले वक्त में ये हालत होगी कि नदी का पिछला पानी दिखाएंगे, आपके पास नदी में पानी नहीं होगा। तो यदि नदियों के फ्लो मेंटेन करना है तो जहाँ भी नदी के कैचमेंट एरिया में वर्टिकल कन्फाइंड फ्रैक्चर्स हैं उनको एक्यूफर मैपिंग करके उनको रिचार्ज करने का काम करें, जिससे एवोपरेशन लॉस रुक जाए और वो जो नदी, वो जो पानी वहाँ रुकेगा वो नदी में फिर फ्लो करता हुआ उड़ीसा के समाज को पानी दे सके।
जी, तीन चार साल पहले एक एनवायरमेंटल कांग्रेस हुआ था, आप भी आए थे, चीफ मिनिस्टर साहब भी गए थे, और वहाँ उन्होंने डिक्लेयर किया कि हम जो रिवर्स है, महानदी से लेकर जो बड़े बड़े रिवर्स है, उनके जो बेसिन है वो प्लांटेशन करेंगे एक किलोमीटर के दायरा तक। तो आपको पता है वो काम हुआ किस?
मुझे पूरा मुझे फुल्ली याद है, मैं भी था उस आ, मैं और, और आ, मुझे लगता है कि नवीन जी को ये सब कह के याद रखना चाहिए कि जो उन्होंने अनाउंस किया उसको करना है, उसको करने की ज़रूरत है।
जी जी, आप अभी थे। वो वो काम कहाँ तक गया, उड़ीसा में कितना हुआ आपको पता है?
इसलिए उन्होंने बहुत क्लियरली कहा था, मेरे सामने कहा था कि वो उड़ीसा के पानी को ठीक से मैनेज करेंगे और इसका कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज मैनेजमेंट जो मैंने पहले उनके उनके भाषण से पहले मैंने बोला था, उन्होंने कहा था यस we are doing और हम इसको करेंगे।
वो कहाँ गया? वो पा, पाँच साल हो गया, करीब पा, करीब पाँच साल हो गया।
वो दिख नहीं दिख नहीं रहा है।
हम्म
पाँच साल में वो काम थोड़ा आगे नहीं बढ़ा। पुराने ज़माने में जब उससे पहले वो वाटर सेट का जो काम चलता था वो भी बंद हो गया।
हम्म
अब तो उड़ीसा में कोई पानी का काम सचमुच कहीं नहीं चल रहा है।
हम्म
मैं एक बार फिर आप ये कहना चाहता हूँ उड़ीसा के लोगों को कि यदि उड़ीसा को अच्छी खेती करनी है, उड़ीसा की तीन बड़ी समस्याएं हैं, किसानी, जवानी और पानी।
हम्म हम्म जी।
किसानों की लाइफ चैलेंजिंग हो रही है। यहाँ के जो यूथ हैं, जवान हैं, वो अब चूंकि किसानों में किसानी में उनको ठीक ठीक से उनकी लाइफ को, लाइवलीहुड को और उनकी लाइफ को सस्टेनेबल बनाने के साधन नहीं है, तो वो बहुत डिस्प्लेस हो रहा है, माइग्रेट हो रहा है, वो इधर उधर जा रहा है।
जी। हम्म
तो इसको भी उड़ीसा में कैसे रोज़गार दे सकें, और वो रोज़गार सबसे अच्छा देने का काम है फर्स्ट खेती, सेकंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्री और थर्ड ये जो कंप्यूटर वगैरह वगैरह के जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी में है, ये थर्ड लेवल पे हो सकता है।
हम्म जी। हम्म जी जी। प्रायोरिटी। हम्म हम्म
लेकिन फर्स्ट है एग्रीकल्चर। तो एक तो हमारी इस सरकार को एम एस पी की गारंटी की खरीद जो एम एस पी है उसके अनुसार खरीद की गारंटी का काम करना चाहिए।
जी जी। आपको पता है अभी पूरे राज्य में अभी मंडी में अभी जो खरीफ का जो धान जो हुआ था उसका खरीदारी अभी चल रहा है मंडियों में।
हम्म
हजार लाखों किसान अब मंडी में बैठे हैं और उनका बोरी वैसा का वैसा महीना दो महीना चला जाता है, वो नहीं नहीं लेते। वो गवर्नमेंट का जो मंडी खुला है मंडी में नहीं लेते हैं।
हम्म
तो किसानों का लेकर ये लेकर एक बहुत बड़ा गुस्सा है उनके भीतर कि यहाँ क्यों नहीं होता है। आपको ये ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम अभी बना है, खासकर वेस्टर्न उड़ीसा में।
आ, मैं आदरणीय नवीन जी से निवेदन करूंगा कि आप एक अच्छे सी एम हैं, तभी तो आपको बाईस साल से लोगों ने बार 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 चुन के भेज रहे हैं। यदि आप अच्छे हैं तो अच्छा काम भी कर दीजिए किसानों के लिए। ये जो एम एस पी ख़रीद की गारंटी है ये लोगों को दे दीजिए और अपने स्टेट लेवल पर एक कानून बना दीजिए तो, और फिर उसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सिस्टम बना दीजिए जिससे किसान को दिक्कत ना हो आने में। तो ये तो इस वक्त इमीडिएटली हमारी उड़ीसा सरकार को करना ही चाहिए। कम से कम हमारे लोगों को लगेगा कि भाई यदि हम अभी पानी का काम नहीं कर पाए तो चलिए किसानी का काम हो गया, तो किसानी के लिए कुछ कर दें जो जल्दी किया जा सकता है।
ओके ओके फिर जी हाँ
और फिर जैसे ही एक इसका कॉस्ट और इसकी बिक्री ठीक से होगी तो जो भारत जो उड़ीसा की जवानी है उसका थोड़ा इंटरेस्ट क्रिएट होगा खेती में, तो तो जवानी भी ठीक से बच जाएगी।
जी एग्जैक्टली एग्जैक्टली जी जी
और फिर पानी का काम तो करना ही चाहिए भाई, पानी के बिना तो उड़ीसा।
हाँ। ला, ला, लाखों लाखों जो युवक है उन्हें बाहर काम के लिए नहीं जाना पड़ेगा, जो जा रहे हैं गुजरात, महाराष्ट्र, बाकी राज्यों में।
हम्म हम्म हम्म
आप पिछले बार जब मुलाकात हुआ था सी एम नवीन पटनायक जी के साथ, तो आपने एक सुझाव दिया था, पहले भी सुझाव दिए थे, आप रिमाइंड करने के लिए आए थे कि रिवर रेजुलेशन पॉलिसी लाना लाने के लिए, वो बताए थे कि हाँ लाएंगे, तो उसका <laughs> काम कहाँ तक, आप रिमाइंड किए थे दो बार, दो तीन बार आप बोल चुके हैं उन्हें।
हम्म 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 आ, मैं, मैंने मैं मैं इस बात को कम से कम पांच बार बोल चुका।
जो
दो बार तो मैं उनके दफ्तर में केवल रिवर रिजुनेशन पॉलिसी उड़ीसा की बने और उस पॉलिसी को एग्जीक्यूट करने के लिए एक्ट बने, तो दोनों काम नहीं हुए, ना तो पॉलिसी बनी और ना रिवर रिजुनेशन एक्ट बना।
जी हम्म हम्म
फिर एक बार तो मैं केवल इसलिए आया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो रिवर्स का जो स्टेट राइट्स है उस स्टेट राइट को एक तरह से ख़त्म करने का एक वो एक एक्ट लेके आ रहे थे।
जी
तो मैंने मुख्यमंत्री जी से। एक बात है आपके मुख्यमंत्री जी में कि वो मुझे कम से कम जब मैं चाहता हूँ मिलने का टाइम देते हैं और मुझसे बात भी करते हैं, तो इसके लिए तो <laughs>
नहीं, बात तो करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन काम तो नहीं बनता है ना। <laughs> एक बार भी ना, आप आप आज तक जितने बार मुलाकात किए हैं, जो जो आपने मांग किया या सुझाव रखा, कोई एक भी आप इसे बताइए, एक भी सुझाव आपका, एक ही मांग पूरा हुआ है?
तो तो उन्होंने हाँ हाँ आ, मैं समझता हूँ एक बार उन्होंने जब ये community driven decentralised water management का सुझाव दिया था, तो उन्होंने अपने सेक्रेटरी को इमीडिएटली बुला के उस पर थोड़ा बातचीत करके वो वो <laughs> वो धरती पर नहीं दिख रहा है।
हाँ। वो नहीं, वो बना, वो हुआ क्या? <laughs> तो तो फिर उसका सेक्रेटरी को बुलाकर बात करने का क्या मतलब होता है?
<laughs> नहीं नहीं, बट उन्होंने मुझे प्रॉमिस किया था कि नहीं हम ये जल्दी एग्जीक्यूट करेंगे, तो शायद
वो जल्दी का वो आपको कितना लगता है, वो जल्दी कितना उसका टाइमिंग होना चाहिए?
आ, नहीं वो टाइम तो टाइम तो यार वो एक साल, वो तो एक साल के अंदर काम दिख जाता है धरती पर, उसको तो चार साल हो गए, तो काम तो नहीं हुआ।
जी जी। तो तो आप आप यहाँ बता चुके हैं, आप बांध बनाने का कमिटमेंट उनका था, आपके सामने वो डिक्लेयर हुआ था, आप थे, और प्लांटेशन के नदी के बेसिन में, रिवर बेसिन में प्लांटेशन वो नहीं हुआ, बांध बनाने का काम भी नहीं हुआ, आप खूब बता रहे हैं, उसका प्लानिंग भी आज तक शुरू नहीं हुआ, और रिवर रेजुलेशन पॉलिसी लाने का काम पांच बार आप रिमाइंड कर चुके हैं, वो भी नहीं बना। तो रिवर इशू को लेकर लोगों को पानी मिले, रिवर में पानी रहे, ये जो उड़ीसा का सबसे बड़ा अभी इशू है और आगे आप खूब खुद बता रहे हैं कि और गंभीर होने वाला है, तो इसको लेकर उड़ीसा गवर्नमेंट का कमिटमेंट क्या है, आप एक शब्द में, एक वाक्य में बताइए।
मैं समझता हूँ कि उड़ीसा सरकार को अपनी राज्य की रिवर्स को रिजुनेट करना ही चाहिए, और रिवर रिजुनेट के साथ साथ यहाँ की फार्मिंग को और यहाँ के यंग लोगों को नीर नारी नदी का सम्मान करके इस काम में लगाने की ज़रूरत है। और यदि ये काम में नहीं लगाया तो आपका उड़ीसा बेपानी हो जाएगा। ये मैं बोल रहा हूँ, ये कड़वी बात ज़रूर है, लेकिन ये फैक्ट है। यदि उड़ीसा को पानीदार रहना है तो उड़ीसा में community driven decentralised water management, सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन करने की ज़रूरत है, और ये काम जल्दी से करना चाहिए।
उनके लिए प्रायोरिटी क्या है? उड़ीसा पानी नहीं मिलेगा उनके लिए उसका वो पहला प्रायोरिटी है, उनका कुर्सी कैसे बचेगा और पांच साल के लिए कैसे सत्ता में आएंगे, वो प्रायोरिटी में है।
भाई अब मैं तो पॉलिटिकल एनालिटिक इंसान नहीं हूँ, मैं एक बहुत क्रिएटिव, मैंने जीवन में ग्यारह हज़ार आठ सौ डैम, वाटर बॉडीज बनाई हैं, इसलिए मेरे से जो सवाल पूछना है ना वो क्रिएशन वाला पूछना चाहिए, नेचर नेचर की नेचर की रिजुनेशन का सवाल पूछना।
जी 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 जी। नहीं नहीं, मैं मैं वही बता रहा हूँ, मैं मैं बता रहा हूँ। नहीं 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 नहीं, आप आप बहुत आशावादी है, वो अच्छी बात है, लेकिन आप बहुत आशा लेकर जाते हैं सी एम जी के पास, लेकिन आप आज तक एक भी बात आपका वो रखे नहीं, वो नहीं, काम नहीं हुआ।
<laughs> हाँ। <laughs> नहीं रखे, नहीं रखे। मैं तुम्हारे,
तो कमिटमेंट के बारे में आप उनके वो एक ये रिवर को लेकर, वाटर प्रॉब्लम को लेकर कमिटमेंट के बारे में आप क्यों स्पष्ट शब्द क्यों नहीं बताना चाहते हैं?
अच्छा है, आप मेरे से पूछना ही चाहते हैं तो मैं कहता हूँ कि शायद रिवर रिजुनेशन उनकी रिवर रिजुनेशन के लिए एक्ट करना शायद उनकी प्रायोरिटी नहीं है, लेकिन हम ये मानते हैं कि भाई उनकी प्रायोरिटी बननी ही चाहिए, क्योंकि वो अब पांचवी बार मुख्यमंत्री बने हैं, तो उनकी कल्पना होगी कि जब तक वो लाइफ है तब तक वो हमेशा मुख्यमंत्री रहें।
जी।
तो यदि उनकी लाइफ में वो रियली ऐसे पॉलिटिशियन बनना चाहते हैं कि एंड तक वो सी एम रहें, तो उनको रिवर रिजुनेशन का काम और उड़ीसा के फार्मर्स को पानी देने का काम करना ही चाहिए। यदि वो काम नहीं करेंगे तो उनकी खुद की आंखों का पानी सूख जाएगा और उड़ीसा बेपानी हो जाएगा। उनकी आंखों में पानी रहना और उड़ीसा में पानी रहना, इन दोनों के रिश्ते हैं, क्योंकि उड़ीसा की जनता उनको बार बार सी एम चुन रही है। ये बात हमारे मुख्यमंत्री को समझ में आनी चाहिए। यदि ये बात उनको समझ में,
ये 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 उनके समझ में नहीं है या वो समझना नहीं चाहते हैं?
मैं समझता हूँ उनकी उन
पांच बार का सी एम वो ये बात नहीं समझते हैं क्या?
ये ये बात वो समझ ये
या या समझते हैं और जान जानबूझकर समझना नहीं चाहते?
ये बात वो समझते हैं, लेकिन एग्जीक्यूट नहीं करवा पाते हैं। उनके अंदर एक
क्यों? उनके पास एब्सोल्युटली उनके पास जो मेजोरिटी है, स, स, सभी जो पांच बार आए हैं उनके पास तो वो पॉलिटिकल कोई कंपल्सन नहीं है, तो फिर क्या प्रॉब्लम है?
नहीं है, कंपल्शन नहीं है और फ्री हैंड वो करवा सकते हैं, बट मुझे लगता है कि वो अपनी ब्यूरोक्रेसी को और अपने टेक्नोक्रेट्स को आ, कुछ हार्डली इस काम को एग्जीक्यूट कराने में फेल रहे हैं।
करवा सकते हैं। जी
यदि आप मेरे से कड़वा शब्द ही सुनना चाहते हैं उनके बारे में तो मैं कहने को तैयार हूँ, क्योंकि
जी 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 राजेंद्र जी, बहुत बात हमने रिवर पर की। Rajendra Singh एक अकेले इंसान राजस्थान एवं भारत के बाकी प्रांतों में लोगों के पास पीने का पानी पहुंचे, वो अकेले इंसान, वो खुद के दम पर वो कई गांव तक पानी पहुंचाए, वाटर टैंक बनवाए। लेकिन आज आपको पता होगा उड़ीसा का बीस हज़ार से ज़्यादा ऐसे फैमिली है जिनके पास वो नल पर पानी, शुद्ध पानी नहीं मिल पा रहा है।
तो अगर अकेले Rajendra Singh ये कर सकते हैं तो उड़ीसा के वो बीस हजार फैमिली तक क्यों नहीं पहुंच रहा है?
आ, मैं समझ मैं समझता हूँ कि ये जो एक water commitment and water political commitment की ज़रूरत है, वो पॉलिटिकल कमिटमेंट नहीं होगा तो बीस हज़ार अभी हैं, ये अगले साल तक एक लाख हो जाएंगे और ज़्यादा बढ़ते जाएंगे।
क्या कमी है?
और तुम्हारी सरकार कहेगी कि हमने हर घर में नल और नल में जल दे दिया है, क्योंकि जब सरकारी डेटा होता है, गवर्नमेंट का डेटा होता है, तो गवर्नमेंट का डेटा होता है कि कॉन्ट्रैक्टर को पाइप का कॉन्ट्रैक्ट मिला, उसने अपना टेंडर किया, अपना पैसा उठाया, और फिर उनके कागजों में ये बोलता रहता है कि हमने हर घर में नल दिया और नल में जल दिया, और जल पहुंचता नहीं है।
एग्जैक्टली।
तो जो ये बेपानी करने का जो काम है, हर घर में नल और हर घर में जल, ये सॉल्यूशन नहीं है।
हम्म हम्म जी,
मैं एक बार फिर कहता हूँ कि उड़ीसा को यदि पानीदार बनना है तो हर घर में नल और नल में जल वाला सॉल्यूशन नहीं चलेगा। बहुत सोच समझ के कह रहा हूँ, यदि उड़ीसा को पानीदार बनाना है, सॉल्यूशन करना है, तो one hand conservation and other hand discipline use of water and the skill development in efficient use of water, ये उड़ीसा सरकार को आगे लेके आना होगा।
सॉल्यूशन क्या है? जी,
यदि उड़ीसा सरकार इस काम को करना चाहती है तो उड़ीसा को एक वाटर लिटरेसी मूवमेंट चलानी होगी, और ये काम सरकार को चलाना चाहिए, क्योंकि सरकार की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये कहा है कि राइट टू लाइफ इंश्योर करना।
महानदी के अलावा बैतरणी का रिवर बचाने का जो आंदोलन चल रहा था वहाँ भी आप शामिल हुए थे।
मैं तो कई बार गया, ब्राह्मी में गया, वैतरणी में गया, इन सब नदियों के जो हालात हैं ये दिन ब
जी, ब्राह्मणी ओ हम्म ये हालात के लिए कौन जिम्मेदार है?
देखो, सरकार जिम्मेदार है, बिल्कुल सीधा कह रहा हूँ।
जी,
क्यों सरकार जिम्मेदार है? क्योंकि जब सरकार ने ये मान लिया कि नदियां उनकी हैं, स्टेट रिवर हैं, तो फिर कम्युनिटी जब भी नदी में कुछ काम करेगी तो इनका irrigation drainage act, Orissa irrigation and drainage act उनको जेल भेजेगा। तो लोग क्यों जेल जाएंगे यार, मर जाएंगे ना, इससे अच्छा जेल में जाएंगे, क्यों जाएं जेल में? तो या तो ये उड़ीसा गवर्नमेंट कह दे कि we not have any act, तो लोग अपने आप करेंगे, फिर मैं कह सकता हूं हाँ ये कम्युनिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। दोस्त, मैंने राजस्थान में तीन सौ सतहत्तर मुकदमे झेले थे। मेरे जैसे पागल लोग कम होते हैं, कोई नहीं ये मुकदमे झेलना चाहता बिना मतलब।
तो यदि ये उड़ीसा सरकार कह दे कि नहीं नहीं इन नदियों पर हमारा कोई अधिकार नहीं है, ये नदियां हमारी नहीं है, जब इनका कानून है तो उस कानून में लोग यदि कुछ भी नदी पे करेंगे तो इनका जो इरिगेशन का इंजीनियर है उनको जाके अरेस्ट करा के जेल में डाल देगा।
जी, जितने नदी में भी जो भी इशू आया है तो सरकार को इस, इसके लिए नया कानून की जरूरत है या क्या सरकार क्यों नहीं कर पाता है?
सरकार को कोई कानून की जरूरत नहीं है। सरकार के हाथ में अंग्रेजों के ज़माने के बनाए हुए बहुत हार्ड लॉ हैं।
तो फिर सरकार क्यों नहीं कर पाते?
सरकार की पॉलिटिकल कमिटमेंट नहीं है।
जी जी।
सरकार की यदि पॉलिटिकल कमिटमेंट होती तो बिहार उड़ीसा कभी बेपानी ना होता।
हाँ हाँ। जी।
उड़ीसा को पानीदार बनाने के लिए उड़ीसा की सरकार को और समाज को दोनों को मिलना होगा, तब नदियां जीवित होंगी।
हम्म जी
लेकिन इनिशिएशन सरकार को करना होगा और समाज को उसके साथ जोड़ने के लिए जो एक मैंने कहा ना, skill development in efficient use of water, इसको हिंदी में कहते हैं जल उपयोग दक्षता बढ़ाने वाली
ओके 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 okay ओके वो
एक वाटर लिटरेसी मूवमेंट स्टार्ट करने की जरूरत है।
ये जरूरी जरूरी है। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया राजेंद्र जी हमारे साथ बहुत गंभीर विषयों पर बात करने के लिए, आपका सुझाव रखने के लिए। हम आशा करेंगे कि आप जा रहे हैं चीफ मिनिस्टर साहब से मुलाकात करने के लिए और पहले जो जितने बार भी आप गए हैं आपका जो एक्सपीरियंस जो रहा है इस इस बार एक्सपीरियंस अच्छा रहे, आपका जो सुझाव है उसके ऊपर काम हो जाए और उड़ीसा का जो पानी का जो इशू है जो उसका कोई हल निकल आए और राज्य सरकार आपके बात सुने। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए Aamna Samna में।
धन्यवाद, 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 धन्यवाद। आप जानते हैं मैं हमेशा पॉजिटिव चलता हूँ, इसीलिए इसीलिए वो मौका देंगे तो मैं ज़रूर बात।
जी जी, बहुत आशावादी है, बहुत आशावादी है, इसलिए आप बार बार भेंट करते हैं नवीन पटनायक जी के साथ कुछ आशा लेकर।
<laughs> मैंने जीवन मैंने जीवन भर आशाओं के बीज बोए हैं ना।
जी जी,
I sowing the seed for hope, so इसीलिए मुझे इनसे भी आशा दिखती है, इसलिए जाऊंगा।
okay जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
आम सहित थे Rajendra Singh जलमानव ଏବଂ ସିଏ ଓଡ଼ିଶାରେ ନଦୀର ସମସ୍ୟା ହେଉ ବା ଓଡ଼ିଶାରେ ପାନୀୟ ଜଳର ସମସ୍ୟା ହେଉ, କୃଷିର ସମସ୍ୟା ହେଉ, ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ଆମ ସହିତ ଅତି ତାଙ୍କର କ'ଣ ହେବା ଦରକାର, ତାର ସମାଧାନ କ'ଣ ହେବା ଦରକାର, ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ପ୍ରସ୍ତାବ ରଖିଲେ। ଆଗାମୀ ସପ୍ତାହରେ ଆଉ ଜଣେ ସେଭଳି ଚର୍ଚ୍ଚିତ ଚେହେରାଙ୍କ ସହ ଆମେ Amna Samna କରିବା। ନମସ୍କାର।